जय हिंद साथियों, मैं जयप्रकाश आप सभी का the study express पे स्वागत करता हूं। आप सभी जानते हैं कि अपने इस क्लास में हम ssc gd के प्रीवियस ईयर्स पेपर को सॉल्व कर रहे हैं। इसी सिलसिले में आज हमारा जो पेपर है वो 22 नवंबर 2021 को first shift में पूछे गए क्वेश्चंस होंगे। इसमें मैथ के मैंने सारे 20 क्वेश्चंस आपके सामने प्रैक्टिस कराऊंगा। हालांकि एग्जाम में 25 क्वेश्चन आए थे, लेकिन इस बार एग्जाम में 20 क्वेश्चन आएंगे, इसीलिए मैं वहाँ से आपके लिए 20 क्वेश्चंस का एक सेट लेकर के आया हूँ और इस 20 क्वेश्चंस को आपके सामने सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आप साथ-साथ मेरे सॉल्व करते रहें। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चंस के साथ। देखिए कितना शानदार क्वेश्चन पूछा गया था, एक बार पढ़ने की कोशिश करेंगे आप। If the radius of a base of a cylinder is increased by 20% and its height is decreased by 33.33%, then what will be the change in percentage in its volume? यानी कि एक बेलन की त्रिज्या को 20% बढ़ा दी जाए और इसके ऊंचाई को 33.33% कम कर दी जाए तो इसके आयतन में कितने प्रतिशत का बदलाव होगा, ये आपसे पूछा गया है। आप मेरे साथ साथ सॉल्व करते रहिए, पता चलेगा इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया था। आप जरा बताइए, आप जानते हैं कि किसी भी बेलन का आयतन, ये एक बेलन है और इसका आयतन जो होगा, आयतन जो होता है क्या होता है जरा बताइए, इसका वॉल्यूम कैसे निकालते हैं? आप कहोगे सर पाई आर स्क्वायर एच। क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच। बोला गया है कि बेलन की त्रिज्या यानी कि रेडियस आर में 20% की वृद्धि की जाए। इस 20% का मतलब, इस 20% का मतलब वन बाई फाइव होता है। 20% का मतलब क्या होता है? वन बाई फाइव। यानी कि सर रेडियस पहले 5 रहा होगा, पहले कितना रहा होगा रेडियस? 5 रहा होगा, तो बढ़कर कितना हो जाएगा? 6। बढ़कर कितना होगा? 6 हो जाएगा। उसी प्रकार बोला गया कि इसकी ऊंचाई में 33.33% की कमी कर दी जाए। 33.33% का मतलब होता है वन बाई थ्री, यानी पहले इसकी हाइट, ये रेडियस की बात कर रहा हूं मैं, और ये क्या है? हाइट। यानी पहले इसकी हाइट सर अगर 3 यूनिट हो, कितना यूनिट हो? 3 यूनिट, तो एक कम होकर के कितना हो जाएगा? 2 यूनिट हो जाएगा। एक कम होकर कितना होगा? 2 यूनिट हो जाएगा। जरा इसमें पुट कीजिए, आप जरा बताइए, पहले अगर वॉल्यूम पाई आर स्क्वायर एच है तो बढ़ने और घटाने के बाद जो भी आयतन होगा, मैं मान करके चलता हूं वो पाई आर स्क्वायर और कैपिटल एच होगा। जरा बताइए, क्या होगा? Pi r square capital H. ऐसा क्यों कह रहे हैं हम? ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पहले रेडियस कुछ भी रहा होगा, अब रेडियस क्या हो चुका है? चेंज। तो इन्हीं का तो हमें ratio बनाना है। अगर ratio बनाए तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा। क्या आर और एच कट सकते हैं? नहीं कट सकते, क्योंकि यहाँ कुछ और वैल्यू है और यहाँ पर कुछ और। तो आप बताओ यहाँ आर के जगह क्या रखा जाए? पाँच। तो पाँच का स्क्वायर कितना होगा? पच्चीस इंटू एच के जगह क्या रखा जाए? तीन। बराबर ratio में हो, बराबर नहीं है, ये क्या है? ratio है। अब आप जरा बताओ यहाँ आर के जगह क्या रखा जाए? छः। तो छः का स्क्वायर छत्तीस इंटू एच के जगह क्या रखा जाए? टू। एच के जगह क्या रखा जाए? टू। तो आप बताइए ये तीन से कटेगा कितनी बार? बारह बार। तीन से कटेगा बारह बार। तो ये हुआ सर पच्चीस और ये क्या हुआ? बारह दूना चौबीस। यानी पहले सर वॉल्यूम पच्चीस यूनिट हो तो अब कितना हो जाएगा ये? चौबीस। क्या कमी हुई है या बढ़ोतरी? इंक्रीज हुआ है या डिक्रीज? डिक्रीज हुआ है कितने का? एक का। और डिक्रीज किससे हुआ है? पच्चीस से। एक का डिक्रीज हुआ है किस पर? पच्चीस पर। percentage के लिए क्या लगाएंगे? गुणा में सौ। पच्चीस से कटेगा ये कितनी बार? चार परसेंट। और चार परसेंट की क्या होगी? कमी। देखो तो decreased by four percent. Option number third इस क्वेश्चन का सही आंसर।
जैसे सिलेंडर का आयतन दे रखा है तो इसके लिए हंड्रेड इंटू are जितनी भी हमारी इंक्रीज हो रही है एक सौ बीस परसेंट हो रही है, एक सौ बीस बटे एक सौ बीस परसेंट।
हाँ जी, हाँ तो आप वो भी मान सकते हैं एक सौ बीस बटे सौ, एक सौ बीस बटे सौ। लेकिन आप जरा बताओ तैंतीस से ही तीन तीन परसेंट, तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट का क्या एक सौ तैंतीस बटे मान सकते हैं? नहीं मान सकते ना।
हंड्रेड में से
हंड्रेड में से माइनस करें तो सिक्सटी सेवन हो जाएगा, जो कि कम्प्लीटली नहीं कट पाएगा, फिर आप डेसिमल में फंस जाएंगे। इसीलिए आप इसकी फ्रैक्शन वैल्यू जरूर याद रखें, ठीक है। अगर आप इसकी फ्रैक्शन वैल्यू याद रखते हैं तब भी इस क्वेश्चन को किया जा सकता है। देखो कैसे, इसको मैं मिटा दूं ना, देखो इसके आंसर तो पता चल गया। अगर आप हंड्रेड मान करके करते हैं तो कैसे करेंगे, मैं वो भी आपको सिखा देता हूं। देखिए सर, अगर हंड्रेड मान करके किया जाए तो पहले अगर वॉल्यूम हंड्रेड यूनिट है, पहले वॉल्यूम कितना है? हंड्रेड यूनिट। तो अब आप जरा बताइए अब क्या होगा? त्रिज्या बढ़ जाएगी। क्या बढ़ेगी? त्रिज्या बढ़ेगी। तो त्रिज्या बढ़ेगी तो वॉल्यूम पे थोड़ी ना इंक्रीज करेंगे आप, वॉल्यूम पे तो इंक्रीज नहीं कर सकते। आप जानते हैं ना कि पहले अगर मान करके चलिए सौ यूनिट है तो रेडियस पे इंक्रीज करेंगे कितना परसेंट? बीस परसेंट। तो इस सौ का एक सौ बीस परसेंट नहीं होगा क्योंकि त्रिज्या बढ़ा है, वॉल्यूम नहीं बढ़ा है। हंड्रेड अगर आप मानती हैं तो हंड्रेड मान करके क्या इसका वॉल्यूम मान लेंगे सौ। लेकिन आप जरा बताओ यहाँ त्रिज्या बढ़ाएंगे और आप कह रही हैं सर एक सौ बीस परसेंट कर दो, तो एक सौ बीस परसेंट करने का मतलब क्या हुआ कि हम वॉल्यूम को एक सौ बीस परसेंट कर रहे हैं। वॉल्यूम तो नहीं बढ़ा ना, हमारी त्रिज्या बढ़ी है, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
बताइए तो कितना आसान सा क्वेश्चन है, इसे आप खुद से सॉल्व कर लेंगे, मुझे पता है, इसमें कोई दम ही नहीं है। देखो क्या बोला गया है कि एक ट्रेन 45 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती है और एक घर को 12 सेकंड में पार कर जाती है। घर को कितने सेकंड में पार कर रही है? 12 सेकंड में पार कर रही है। तो घर की लंबाई नहीं बल्कि ट्रेन की लंबाई पूछा गया। क्या पूछा गया है? इस कंडीशन में आपको घर की लंबाई को जीरो मानना होगा। क्या मानेंगे? घर की लंबाई जीरो। घर को पार करना, एक पोल को पार करना, एक ट्रैफिक लाइट को पार करना, एक आदमी को पार करना, इस सारे कंडीशन में ट्रेन अपनी खुद की दूरी क्रॉस करती है। इन सारे कंडीशन में किसकी दूरी तो क्रॉस की जाती है? खुद की दूरी। लेकिन याद रखिएगा, जब ये ट्रेन, ये ट्रेन एक पुल को पार करे, एक प्लेटफॉर्म को पार करे, एक दूसरी ट्रेन को पार करे, इस कंडीशन में ट्रेन अपनी लंबाई तो क्रॉस करती ही करती है, साथ में या तो पुल होगा तो पुल की लंबाई भी क्रॉस करेगी, फिर या फिर प्लेटफॉर्म की लंबाई क्रॉस करेगी, या फिर ट्रेन की लंबाई। यहाँ पर बताओ वो क्रॉस किसे की है? एक घर को। इस घर को क्रॉस करने का मतलब ट्रेन अपनी सिर्फ खुद की लंबाई क्रॉस की है। तो आप जानते हैं डिस्टेंस इज इक्वल टू होता है स्पीड इनटू टाइम। आप जरा बताइए स्पीड क्या दे रखा है? आप कहोगे सर 45 किलोमीटर पर आवर, लेकिन टाइम कितना है? 12 सेकेंड। ये किलोमीटर पर आवर है, ये क्या है? सेकेंड है। आपको मैं बता दूं कि किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं? पाँच बटे अठारह से गुणा। ये क्या हुआ? मीटर पर सेकेंड। और कितना टाइम लगा इसको? 12 सेकेंड। इसको आप सॉल्व करेंगे क्या मिलेगा? अब आप जान लो 9 से काटेंगे दो बार, नौ दूना अठारह, नौ से काटेंगे पांच बार, नौ पच्चे पैंतालीस, दो से कटेगा ये कितनी बार? छह बार। आप जरा बताइए पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस छक्के कितना होता है? डेढ़ सौ। कितना आएगा? डेढ़ सौ। एक सौ पचास मीटर इस ट्रेन की खुद की लंबाई होगी 150 मीटर। बढ़े आगे, चलो इस क्वेश्चन पर आ जाओ। देखो तो क्या बोला गया है। चक्रवृद्धि ब्याज आपके क्लास में पढ़ा रहे हैं, बच्चों को लग रहा है कि सर फॉर्मूले फॉर्मूले पढ़ाओ, करो जरा इसको फॉर्मूले से पता चलेगा। देखो क्या बोला गया, पचहत्तर सौ रुपये की राशि पर चौबीस प्रतिशत प्रति वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज, कितना परसेंट है? चौबीस परसेंट प्रति वर्ष, यानी एक साल का चौबीस परसेंट ब्याज लगभग ज्ञात कीजिए। कितने महीने का? तीन महीने का ब्याज ज्ञात कीजिए। यदि ये कैसा चक्रवृद्धि हो, मासिक, यानी हर महीने ब्याज को मूलधन में जोड़ दिया जाए, यानी हर महीने क्या किया जाए, ब्याज को मूलधन में जोड़ देने का मतलब ये हुआ कि ये मासिक चक्रवृद्धि ब्याज होगा। कैसे करेंगे आप जरा मुझे ये बता दो कि सर ये अगर 24 परसेंट एक साल का है, एक साल का मतलब क्या 12 महीने का 24 परसेंट है, तो क्या एक महीने का 2 परसेंट रहा होगा? एक महीने का कितना होगा? दो परसेंट होगा। सर एक महीने का आपने बता दिया कितना परसेंट? दो परसेंट। अब बोला गया है कि सात हजार पर इस दो परसेंट के रेट से तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज, तीन महीने का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा अगर मंथली क्या हो, कंपाउंडेड हो। तो सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा E R, effective rate. Effective rate मैंने दो साल का आपको बता रखा था, two x plus x square upon hundred. तीन साल का मैंने आपको नहीं बताया, लेकिन फिर भी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए कैसे निकालेंगे। सबसे पहले इसका क्या करेंगे, तीन गुना करेंगे। क्या करेंगे, तीन गुना। आठ का तीन गुना, दो का तीन गुना कितना होगा, आठ। ये लाइन खींचना है, देखिए दो लाइन खींचेंगे, इसका क्या करेंगे, तीन गुना करके यहां लिखेंगे, फिर इसका स्क्वायर करके इसमें लिखेंगे। क्या करेंगे, स्क्वायर करके इसमें लिखेंगे। दो का स्क्वायर कितना होता है, चार। इसमें इसका क्यूब करके लिखेंगे, दो का क्यूब कितना होता है, आठ। याद रखिए प्रत्येक बॉक्स में दो डिजिट लिखना अनिवार्य है। प्रत्येक बॉक्स में कितना डिजिट लिखना अनिवार्य है, दो डिजिट। यहाँ आठ है, दो डिजिट लिखेंगे तो क्या आएगा, जीरो एट। दो डिजिट लिखेंगे तो क्या आएगा, जीरो एट। यहाँ चार है, दो डिजिट लिखेंगे तो क्या आएगा, जीरो चार। और ये लिखने के बाद ये जब पॉइंट आए तो इसके बदले हमें क्या लगाना पड़ता है, डेसिमल। और ये क्या है, आठ। अब आप जरा समझ लीजिए ध्यान से, इस क्वेश्चन में जो इफेक्टिव रेट निकलेगा वो क्या निकलेगा, 8.0408%। अब डायरेक्ट आपको निकालना पड़ेगा सर पचहत्तर सौ का, कितने का, पचहत्तर सौ का 8.0408% कितना होगा। क्या परसेंट के लिए अपॉन में हंड्रेड से, परसेंट के लिए क्या करें, अपॉन में हंड्रेड। अब आप जरा बता दीजिए किससे काट दूं मैं सर, दो जीरो से दो जीरो काट दूं, दो जीरो से दो जीरो कट गया। अब आपको गुणा करना है किससे, गुणा करना है सर देखिए 8.0408 में किससे गुणा करना है, पचहत्तर से। क्या गुणा कर पाओगे? आइए आपके साथ ही गुणा करते हैं और देखते हैं आंसर क्या होगा। आंसर वो भी बताना है लगभग में, किसमें बताना है, लगभग में। ऑप्शन को ध्यान से देखो, थोड़ी सी दूर दूर वैल्यू है, कोई बात नहीं, हमें तो पूरा का पूरा एक्यूरेट वैल्यू पता चल जाएगा। बताइए पांच अट्ठे कितना होगा, चालीस। ये जीरो से गुणा करेंगे चालीस हो जाएगा। पांच चौके कितना होगा, बीस, और पांच अट्ठे कितना होगा, चालीस, यही होगा ना। इधर सात से गुणा करेंगे तो इसे हटा दो, सात से गुणा करेंगे सात अट्ठे छप्पन, सात चौके कितना होगा, अट्ठाईस, और सात अट्ठे कितना होगा, छप्पन।
सात बट्टे कितना होगा? छप्पन। अब आप जरा मुझे ये बता दो, आठ सौ छप्पन, ये आएगा जीरो, ये आएगा छः जीरो, ये आएगा सिक्स, ये कितना आएगा जीरो, ये आएगा कितना थ्री, ये आएगा जीरो, ये आएगा कितना सिक्स। डेसिमल कितने डिजिट के बाद? चार डिजिट के बाद। डेसिमल कितने डिजिट के बाद? चार डिजिट के बाद। ये ब्याज कितना बना? छः सौ तीन रुपये छः पैसे। ओहो, ये तीन सौ तीन नहीं है, छः सौ तीन है, टाइपिंग मिस्टेक। ठीक है, कितना है? छः सौ तीन रुपये छः पैसे। ये एक्यूरेट निकल दिया मैंने, लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा था? लगभग। क्या पूछा था? लगभग, इसीलिए छः पैसे को हटा देंगे, क्या आंसर होगा? छः सौ तीन रुपये। अगर आप बिना इसके करेंगे तो आप खुद सोच सकते हैं कितना टाइम लगेगा। आप बेसिक से करना चाहेंगे तो पता है क्या करेंगे? देखिए मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ कि आप करेंगे क्या। आप लिखेंगे सर पचहत्तर सौ into one plus two by hundred की पावर थ्री, और इसमें से आप फिर से पचहत्तर सौ रुपये माइनस करेंगे। अब आप खुद देख लो कि कितना आसान होने वाला है ये। सबसे पहली बात कि सर इसको काटेंगे तो ये पचास बार कटेगा, ये कितना होगा फिफ्टी वन, तो आप लिखेंगे सर पचहत्तर सौ इंटू इक्यावन, इक्यावन कितने बार? तीन बार। आप लिखेंगे सर fifty one into fifty one into fifty one, और अपॉन में क्या लिखेंगे? पचास गुणे पचास गुणे पचास। अब इसे सॉल्व कर लीजिए और उसके बाद इसमें से पचहत्तर सौ माइनस कर लीजिए, कुछ भी करेंगे आंसर क्या आएगा? छः सौ तीन रुपये छः पैसे। आगे बढ़ा जाए, चलिए पढ़िए जरा क्वेश्चन में क्या लिखा गया है। एक मिश्रण में अल्कोहल और पानी का अनुपात कितना है? तीन अनुपात आठ। आठ लीटर पानी मिलाने पर यह अल्कोहल का पानी से अनुपात जो हो जाता है पाँच अनुपात आठ हो जाता है। तो बोला गया मिश्रण की मूल मात्रा लीटर में ज्ञात करें, यानी टोटल इनिशियल क्वांटिटी कितनी है, यानी शुरुआत में पूरा मिश्रण कितना होगा, ये आपसे पूछा गया है। आप जरा बताइए अल्कोहल और वाटर, अल्कोहल और वाटर का ratio क्या था? अल्कोहल से, अल्कोहल से वाटर का ratio क्या था? आप कहोगे सर थ्री ratio फोर। क्या हुआ है? थ्री ratio फोर। हुआ क्या, हमने आठ लीटर पानी मिला दिया। क्या मिलाया गया है? पानी मिलाया गया है। अब आप जरा बताओ, पानी मिलाएंगे कितना? आठ लीटर। कितना मिलाएंगे? आठ लीटर। तो ये ratio क्या बनेगा? ये ratio बनेगा पाँच ratio आठ। ratio क्या बन गया? पाँच ratio आठ। जरा मुझे बता दीजिए, पानी मिलाया जाएगा तो पानी बढ़ेगा, अल्कोहल बढ़ेगा या दोनों?
एक बार फिर से सोचो, अगर पानी मिलाओगे तो पानी बढ़ेगा, एल्कोहल बढ़ेगा या दोनों बढ़ेगा? याद रखेंगे जो मिलाया जाएगा सिर्फ वही बढ़ेगा, जो मिलाया जाएगा सिर्फ वही बढ़ेगा, जो नहीं मिलाएंगे वो पहले जितना था अभी भी उतना ही होना चाहिए। बताओ पानी मिलाया गया है तो क्या अल्कोहल सेम होना चाहिए था? यहाँ अल्कोहल तीन और यहाँ अल्कोहल कितना है? पाँच। गड़बड़ है ना? क्या करेंगे? अल्कोहल को बराबर बनाएंगे। बराबर बनाने के लिए सर ऊपर किससे गुणा? पाँच से, और नीचे किससे गुणा? तीन से। ऊपर पाँच से गुणा करते ही ये अल्कोहल और वाटर का रेशियो बताओ क्या होगा? आप कहोगे सर पाँच तिहाई पंद्रह और ये कितना हुआ? पाँच चौके बीस, पाँच तिहाई पंद्रह और पाँच चौके बीस। नीचे तीन से गुणा करते ही क्या बनेगा? पाँच तिहाई पंद्रह और आठ त्रिका चौबीस। देख पा रहे हो? बताओ क्या वाटर मिलाए तो वाटर बढ़ा, अल्कोहल बराबर कर दिया हमने? क्या बराबर कर दिया है? अल्कोहल बराबर कर दिया है। बताओ पहले अल्कोहल कितना था? बीस यूनिट, सॉरी पहले वाटर कितना था? बीस यूनिट, अब वाटर कितना हो चुका है? चौबीस। कितना बढ़ा सर? चार यूनिट बढ़ा है। कितना बढ़ा है? चार यूनिट। लेकिन क्वेश्चन में बोला था कि मैंने मिलाया था कितना? आठ लीटर। क्या चार यूनिट बराबर आठ लीटर हो चुका है? चार लीटर बराबर, चार यूनिट बराबर आठ लीटर। तो बताइए जरा इस दो यूनिट की वैल्यू, एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? तो आप कहोगे सर एक यूनिट की जो वैल्यू है वो कितना है? दो लीटर। पूछा गया था कि मिश्रण का मूल मात्रा ज्ञात कीजिए। मूल मात्रा मतलब ओरिजिनल क्वांटिटी, मिलाने से पहले। मिलाने से पहले क्या पंद्रह और बीस, पंद्रह और बीस कितना था? पैंतीस यूनिट। एक यूनिट की वैल्यू दो लीटर, तो इस पैंतीस यूनिट की वैल्यू कितना होगा? आप सीधे सीधे कहेंगे सत्तर लीटर। इस क्वेश्चन का आंसर कितना है? सेवेंटी लीटर, ऑप्शन नंबर एक। समझ गए सभी लोग? ठीक है, बस एक बात का ध्यान रखना होगा, ध्यान ये कि आप जो मिलाएंगे वही बढ़ेगा। दूसरी वैल्यू क्या होनी चाहिए? सेम होनी चाहिए। सेम अगर रेशियो में नहीं है तो आप ऊपर नीचे गुणा करके क्या बना देंगे? सेम बना देंगे। जैसे ही ये सेम बनेगा आसानी से आप क्या कर सकते हैं, इसका आंसर निकाल सकते हैं। क्लियर? चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर, पढ़ेंगे जरा। क्या बोला गया है कि X takes twice as much time as Y and thrice as much time as Z to finish a job. X जो है किसी कार्य को पूरा करने में Y से दो गुना समय लेता है और Z से तीन गुना समय लेता है। ये आप जरा मुझे बता दीजिए, ये X है, ये Y है, ये क्या है? Z। X Y से दो गुना और Z से तीन गुना, मतलब सर Z एक है, जेड एक, तो इससे कितना गुना? तीन गुना। तो एक काम करो, सिंगल सिंगल कर लेते हैं, ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा। एक्स वाई से कितना? दो गुना, यानी सर वाई एक है तो एक्स कितना दिन? दो लेगा। एक्स अगर वाई एक दिन ले रहा है तो एक्स कितना लेगा? दो दिन लेगा। अब बोल रहा है जेड से कितना गुना? तीन गुना, यानी सर जेड अगर एक दिन ले तो ये कितना दिन लेगा? तीन दिन लेगा। अब आपको क्या बनाना पड़ेगा? ratio. किसको इक्वल करना है? एक्स को। एक्स को इक्वल करने के लिए क्या करें? ऊपर तीन से गुणा और नीचे किससे गुणा? दो से गुणा। ऊपर नीचे गुणा कर देते हैं। जैसे ही तीन से गुणा करेंगे तो ये क्या बनेगा? छः। ये क्या बनेगा? तीन। और इधर करते ही ये छः तो बन चुका है और ये क्या होगा? दो। अब ध्यान से देखो ना, क्या मिल नहीं चुका सर? एक्स इससे कितना समय ले रहा है? दो गुना, और वाई जेड से कितना ले रहा है? तीन गुना। यानी एक्स छः दिन समय ले, वाई तीन दिन लेगा और जेड कितना लेगा? दो दिन। अब आप जरा बताइए, ये एक्स है, ये वाई है और ये जेड, ये छः दिन, ये तीन दिन और ये दो दिन। आपको पता होना चाहिए कि हम क्या लेते हैं? एलसीएम। किसके लिए? टोटल वर्क के लिए। अब आप जरा बताओ, टोटल वर्क तीन, छः और दो का, तीन, छः और दो का क्या एलसीएम छः होगा? एलसीएम कितना होगा? छः। यानी एक्स की इफिशियंसी कितनी है? एक, वाई की इफिशियंसी कितनी है? दो, और जेड की इफिशियंसी कितनी है? तीन। बात समझ में आया? एक्स, वाई और जेड बोल रहा है कि सभी एक साथ काम करते हुए इसे कितने दिनों में करते हैं? दो दिनों में करते हैं। आप जरा बताओ, सभी एक साथ मिल जाए तो काम कितना होगा? सर दो, तीन और तीन कितना हुआ? छह। एक दिन में कितना काम? छह काम। एक दिन में कितना काम? छह काम। और एक दिन में छह काम हो रहा है और कितने दिन तक इन्होंने काम किया? दो दिनों तक। क्या टोटल काम ये बारह रहा होगा? टोटल काम कितना रहा होगा? बारह। पूछा गया है कि वाई अकेले इसे कितने दिनों में करेगा। आप बताओ वाई की एफिशिएंसी कितनी है? दो। दो स्पीड से काम करना है कितना? बारह। तो क्या ये टोटल छह दिन लगाएगा? ऑप्शन नंबर फोर। कितना दिन लगाएगा? छह दिन। समझ गए? चलो आ जाओ इस क्वेश्चन पे। देखिए जरा, एक लोहा दो सौ दस रुपये में खरीदा गया। कितने में खरीदा गया है? दो सौ दस रुपये में खरीदा गया है। इसकी एमआरपी तय करें, यानी कि इसका मार्क्ड प्राइस आप बता दें, लेकिन कंडीशन ये है कि अगर आप पाँच परसेंट का डिस्काउंट दे तो नब्बे परसेंट का क्या होना चाहिए? प्रॉफिट होना चाहिए। समझ गए? मानकर चलो आपके पास कोई सामान है और आप खरीदने जा रहे हैं, खरीदने जा रहे हैं तो कितने में खरीद कर लाए उसे? दो सौ दस रुपये में। और आपको बेचना है, बेचते वक्त आपको कंडीशन क्या है कि मैं कोई दुकानदार अगर ग्राहक बन करके आए, कोई ग्राहक बन करके आए तो हम क्या करेंगे? हम क्या करेंगे बताइए? पाँच परसेंट का डिस्काउंट देंगे। लेकिन मन ही मन क्या हमने सोच रखा है कि हमें नब्बे परसेंट का क्या होना चाहिए? प्रॉफिट भी होना चाहिए। बताओ कैसे करेंगे?
देखो कराऊं मैं, देखिए आप याद रखेंगे हमेशा सीपी से एमपी का ratio निकालने का तरीका, हालांकि इसको ratio के माध्यम से भी बेसिक तरीके से भी किया जा सकता है, लेकिन ये थोड़ा जल्दी हो जाएगा। सीपी से एमपी का ratio जो आप, आप निकालेंगे तो याद रखिएगा ये फॉर्मूला होता है 100 minus D percentage. D percentage का मतलब क्या हुआ? डिस्काउंट percentage, और अपॉन में क्या होता है 100 प्लस पी percentage. समझ में आ रहा है? 100 minus D upon 100 plus P. ये ratio किसका होगा? कॉस्ट प्राइस से मार्क्ड प्राइस का ratio. आप जरा बताओ 100 में से डी कितना है? 5 है, तो 100 में से 5 घटा देंगे तो कितना होगा? पंचानवे अपॉन में, और 100 प्लस पी, 100 प्लस पी मतलब 100 और क्या 190 होगा? खुद बताओ क्या ratio बनेगा। आप जानते हैं पंचानवे दूना एक सौ नब्बे होता है, ठीक है। ये पंचानवे से कटेगा एक बार और ये पंचानवे से कटेगा दो बार। मतलब सर कॉस्ट प्राइस एक हो तो मार्क्ड प्राइस कितना होना चाहिए? दो। लेकिन कॉस्ट प्राइस है कितना? 210, तो मार्क्ड प्राइस इसका दो गुना होना चाहिए। 210 का दो गुना कितना होता है? 420। बस क्वेश्चन का यही आंसर होगा, खत्म। समझ गए? मार्क्ड प्राइस कितना होना चाहिए? 420। सीपी से एमपी का ratio निकालने के लिए आसान सा फॉर्मूला याद रखेंगे, 100 minus D upon 100 plus P percentage. आप चाहें तो इसको बेसिक से भी कर सकते हैं। बेसिक से बता दूं हैं फिर से, चलो लिख लिए, आ जाओ। देखो देखिए ध्यान से, ये है कॉस्ट प्राइस, ये क्या है? सेलिंग प्राइस, और ये क्या है? मार्क्ड प्राइस। आप जरा बताओ, किसी वस्तु पर 5% का छूट दे दिया गया, 5% का क्या दिया गया? छूट, तो 5% की वैल्यू क्या एक बटे में बीस होगा? या फिर ये भी छोड़ दो, ये भी छोड़ दो, आप मुझे ये बता दो, अगर 100 रुपये एमआरपी हो, कितना एमआरपी हो? 100 रुपये एमआरपी हो, तो 5 रुपये छोड़ करके क्या पंचानवे में बेचेगा? बताओ। ये तो समझ गए ना, 100 रुपये अगर एमआरपी हो तो 5 का छूट देकर कितने बेचेगा? पंचानवे में। अब बोला गया है कि 90% का क्या होना चाहिए? लाभ। मतलब कोई वस्तु अगर हम पंचानवे में बेच रहे हैं तो लाभ कितने का है? 90% का। इसका मतलब 190% पर बेचे होंगे। कितने बेचे होंगे? 190% पर, क्योंकि 90% का लाभ लेना है। आप जरा बताओ, अगर 100% में मान लो कॉस्ट प्राइस, क्या मान लो कॉस्ट प्राइस, तो बेचेंगे कितना में? 190 में। आप बताओ, डिस्काउंट देने पर पंचानवे पे और प्रॉफिट लेने के लिए 190 पे, ये तो गड़बड़ है ना। क्या करना पड़ेगा हमें? हमें क्या करना पड़ेगा? सेलिंग प्राइस को इक्वल करना पड़ेगा।
आप बताओ सेलिंग प्राइस इक्वल कैसे करेंगे? सर ऊपर 190 से गुणा कर दिया जाए, ऊपर 190 से, और नीचे किससे गुणा कर दिया जाए? पंचानवे से। ये दोनों क्या हो जाएंगे? इक्वल। लेकिन आप बताओ पंचानवे से गुणा करेंगे तो यहां भी तो होगा 100 गुणे में पंचानवे, ये 100 गुणे में पंचानवे, ये क्या बना सर? 190 गुणे में पंचानवे, और ये क्या बना इधर बताओ, बोलिए 190 गुणे में 100, और यही बना ना। अगर मैं सिर्फ कॉस्ट प्राइस और मार्क्ड प्राइस को ध्यान से देखूं, किसको? कॉस्ट प्राइस और मार्क्ड प्राइस को, तो बताओ सेलिंग प्राइस की तो जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हमारे पास क्या दे रखा है? कॉस्ट प्राइस। क्या पूछा गया है? मार्क्ड प्राइस। तो क्या देखना पड़ेगा? सीपी एंड एमपी। आप जरा बताइए, इसको मैं छोड़ ही दूं, इन दोनों का रेशियो बनाऊं तो सबसे पहली बात ये 100 से 100 कटेगा, क्या वही बात बन रहा है सर? पंचानवे और 190, पंचानवे से कटेगा एक बार, पंचानवे से कटेगा दो बार, यानी एक रुपये अगर कॉस्ट प्राइस हो तो मार्केट प्राइस कितना होना चाहिए? दो। क्वेश्चन में कितना है? 210, तो मार्केट प्राइस कितना होना चाहिए? 420, दो गुना कितना होगा? 420। चलो आ जाओ इस क्वेश्चन पे। इसको पहले बेसिक से समझा देता हूँ, फिर आपको बताऊंगा कि आप क्या सोच सकते थे। आपको एवरेज में मैंने पढ़ा रखा है क्लासरूम में। देखिए क्या बोला गया है कि अमित द्वारा पांच विषयों में प्राप्त अंकों का औसत कितना है? बहत्तर। यानी पांच विषयों में कितना एवरेज मिला उसको? बहत्तर। और बोला है कि यदि तीन विषयों में प्राप्त अंकों का औसत कितना हो? सत्तर। तीन विषयों में कितना हो? सत्तर हो, तो शेष विषयों में प्राप्त औसत अंक कितना होगा? दो तीन तरीके आपको समझाता हूं, समझने की कोशिश करना। पहली तरीका बेसिक, दूसरा तरीका थोड़ा सा उससे, तीसरा तरीका एलिगेशन। सारी बात पे गौर करना जरा। बताओ पांच विषयों में बहत्तर अंक लाया तो क्या टोटल बहत्तर गुणे में पांच होगा? टोटल कितना होगा? बहत्तर गुणे में पांच। आप बताओ बहत्तर को पांच से गुणा कर दिया जाए, पांच दूना दस और सात पच्चीस पैंतीस और एक छत्तीस, तीन सौ साठ अंक हो चुके हैं। यानी टोटल उसको तीन सौ साठ अंक मिले होंगे। बस तीन विषयों में कितना एवरेज मिला उसको? दो सौ दस। तो बताओ जब तीन विषयों में दो सौ दस नहीं ना, सत्तर, एवरेज कितना है? सत्तर, तो क्या टोटल दो सौ दस अंक लेकर आया? बताओ तो दो विषय और बचे, पांच विषय में से तीन विषय में पता चल गया, दो विषय और बचे, और दो विषयों में कितना अंक लेकर आएगा सर? जीरो। कितना होगा ये? पांच, और ये कितना होगा? एक। सर दो विषयों में टोटल कितना है? 150 अंक लेकर आया। तो एवरेज निकालने के लिए, एवरेज निकालने के लिए क्या करोगे बताओ? सर 250 को, सॉरी 150 है ना, कितना है? 150 को किससे भाग कर दूं? दो से। कितना होगा बताइए?
75। क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? 75। पहला तरीका ये रहा, यहाँ डाटा आसान है, गुणा कर लिया आसानी से, और आप बेसिक से क्या कर चुके हैं, निकाल चुके हैं। क्लियर भाई? आज आप दूसरे तरीके पे बात कर लेते हैं। यहीं पे देखो ध्यान से, पांच विषयों में एवरेज कितना है? बहत्तर। पांच विषयों में एवरेज कितना है? बहत्तर। अब बताओ तीन विषयों में एवरेज कितना है? सत्तर। एवरेज कितना कम हुआ? दो। एवरेज कितना कम हुआ? दो। इसका मतलब हुआ टोटल में दो, प्रत्येक लोगों में दो का कम होना। एवरेज में दो का कम होने का क्या मतलब हुआ? प्रत्येक लोगों में दो का कम होना। लोग कितने थे? तीन। तो प्रत्येक लोगों में दो दो का कम हो तो क्या छह कम होगा? कितना कम होगा? छह कम होगा भाई साहब, बात समझ गए? और ये छह कम क्या, क्या बचे हुए दो लोगों पर इफेक्ट डालेगा? छह कम, बताओ पचास, पांच लोग थे, पांच में से तीन तो चले गए, बचे कितने? दो। इन दो लोगों पर कितने का इफेक्ट डालेगा? तो इसको दो से भाग कर दो, दो से भाग करते ही क्या बनाएगा ये? तीन। बताओ पहले एवरेज तीन था, तीन और बढ़ जाएगा तो कितना होगा? पहले एवरेज कितना था? बहत्तर, तीन एवरेज और बढ़ जाए तो कितना होगा? वही तो पूछा गया था कि एवरेज कितना होगा। समझ गए? नहीं समझे? ध्यान से देखो, एवरेज अभी तीन विषयों पे कितना अंक मिला उसको? सत्तर। जाहिर सी बात है एवरेज अंक कम मिला है। कितना अंक कम मिला एवरेज से? दो। दो एवरेज कम होने का मतलब प्रत्येक विषयों में दो दो का कम होना, तो तीन विषयों में क्या टोटल छह कम होगा? तीन विषयों में कितना कम होगा? छह। और कितने विषय बचे? दो बचे ना। तो जाहिर सी बात है जब यहाँ पर इसको कम अंक मिले होंगे तो एवरेज बैलेंस करने के लिए इसमें ज्यादा नंबर लाना पड़ेगा, ज्यादा नंबर लाना पड़ेगा ना एवरेज तक जाने के लिए। तो बताओ ज्यादा छह नंबर लेकर के आना है, दो विषयों में छह नंबर ज्यादा लेकर के आना है, तो एवरेज में कितना ज्यादा लाना पड़ेगा? छह को दो से भाग कर देंगे तीन। एवरेज कितना था? बहत्तर, तीन और ज्यादा लाना पड़ेगा, होगा कितना? पचहत्तर। ये तब काम आता है जब डेसिमल। बताओ क्या गुणा भाग हमने कुछ किया? बस दो मिनट का काम था, दो मिनट कहाँ, दो सेकेंड। समझ गए? चलिए आइए तीसरे तरीके पे बात करते हैं। गुड मॉर्निंग। तीसरे तरीके पे बात करते हैं। टोटल कितने विषय थे? पांच। टोटल कितने विषय थे? पांच। इन पांच विषयों का एवरेज कितना था? बहत्तर। पांच विषयों का एवरेज कितना था? बहत्तर। तीन विषय, तीन विषयों का एवरेज कितना था? सत्तर। तीन विषयों का सत्तर। बचे कितने विषय? दो विषय। दो विषय और बचे, और दो विषयों का एवरेज ये वाला पार्ट निकालना है। अगर आपको याद हो तो मैंने बोला था एलिगेशन लगा लो। बताओ बहत्तर में से सत्तर घटाएंगे कितना आएगा? दो। तो जाहिर सी बात है ये इधर वाला वैल्यू बड़ा है, ये बीच वाला बड़ा, इधर छोटा है, तो इधर क्या होना चाहिए? बताओ दो की वैल्यू दो, तो इस तीन की वैल्यू तीन होनी चाहिए। दो की वैल्यू दो तो तीन की वैल्यू क्या होनी चाहिए? तीन होनी चाहिए। तो बताइए ये सत्तर इससे छोटा है तो इधर वाली वैल्यू इससे बड़ा होना चाहिए, और कितना बड़ा होना चाहिए? तीन। तीन जोड़ देंगे कितना होगा? बस खत्म। तीन तरीके बता चुका हूं, आगे बढ़ते हैं। अब पहला बेसिक था, दो तरीके मैंने और बता दिए इसके। लो आ जाओ इस क्वेश्चन पे। ये रियल एग्जाम के क्वेश्चंस हैं, आपको पढ़ करके खुद अनुभव करना है कि कितना आपको आता है और कितना नहीं। पिछले साल ही पूछे गए थे जीडी में। देखिए क्या बोला है, चार संख्याओं का क्या दे रखा है रेशियो, दो अनुपात तीन अनुपात पाँच अनुपात सात, और उनका मसा, मसा का मतलब क्या होता है एच सी एफ, कितना है छः। पूछा गया है सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याओं के वर्गों का योग ज्ञात करें। याद रखिएगा एक बात हमेशा कि सर जो मौसा होगा वो एक्स की ही वैल्यू होती है। मौसा किसकी वैल्यू होती है? एक्स की वैल्यू होती है। ये कौन सा एक्स है? इसके साथ जो मल्टीपल में होगा। जैसे ये एक्चुअल वैल्यू नहीं है, जो रेशियो दे रखा है ना आपके पास, दो अनुपात तीन अनुपात पांच अनुपात सात, ये एक्चुअल वैल्यू नहीं है। एक्चुअल वैल्यू क्या होगा सर? दो एक्स रेशियो तीन एक्स, और ये क्या होगा पांच एक्स, और ये क्या होगा सात एक्स। याद रखिएगा इनका H C F, H C F क्या होगा? एक्स होगा, और यही एक्स बराबर कितना दे रखा है? छः, एक्स बराबर छः। तो आप जरा बताइए ये टू एक्स बराबर क्या बारह होगा? सबसे छोटी संख्या, और सबसे बड़ी संख्या सात एक्स है, तो सात एक्स की वैल्यू बताइए बयालीस होगा, छह से गुणा कर देंगे। पूछा क्या है कि सर बारह का स्क्वायर और बयालीस का स्क्वायर करके क्या करो, जोड़ दो। बारह का स्क्वायर कितना होता है बताओ? एक सौ चौवालीस। बयालीस का स्क्वायर कितना होता है? सत्तर से चौसठ। निकालना बता दूं मैं, बताओ बयालीस, बयालीस पचास से कितना कम है? आठ कम है ना, तो आठ का स्क्वायर निकालो कितना होगा? चौंसठ। चौंसठ लिख दिया हमने। बयालीस बयालीस पचास से कितना कम था? आठ कम था ना, बयालीस में से आठ घटा लो, बयालीस में से आठ घटाएंगे कितना होगा? अरे रुक जाओ, आठ घटाएंगे चौंतीस, और चौंतीस का आधा कितना होता है? सत्रह। ये सत्रह सौ चौंसठ होगा। इसको जोड़ लो, जोड़ेंगे तो क्या होगा? आठ छः चार दस, सात एक आठ एक नौ एक, कितना हुआ? उन्नीस जीरो आठ। ठीक है, क्वेश्चन समाप्त। सारे समाप्त नहीं हुए, ये वाला क्वेश्चन के आंसर निकल चुका है। अभी क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं, यूट्यूब पे मिल जाएगा, आप टेंशन ना ले, उतार ही लो। क्वेश्चन मत लिखना भाई, क्वेश्चन की पीडीएफ प्लस वीडियो सारी चीज़ें यूट्यूब पे मिल जाएंगी आपको।
देखिए बाकी नंबर्स को मैंने क्यों नहीं छेड़ा, क्योंकि सर इसके बारे में कुछ पूछा ही नहीं गया था। अगर कुछ पूछा जाता तो हम इसको देखते, अदरवाइज क्या जरूरत था इसके साथ हमें खेलने की। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ, पढ़िए जरा क्या लिखा है। पी क्यू का 220% है तो Q plus P plus Q का कितना प्रतिशत क्यू होगा। देखिए ये पी है और ये क्या है, क्यू है। बोला है कि पी क्यू का यानी क्यू का कितना निकाल दे, 220% निकाल दे, तो ये किसके बराबर होगा, पी के बराबर होगा। यही तो बोला है कि पी जो है वो क्यू का 220% है, तो इसका percentage जब आप हटाएंगे तो अपॉन में कितना आएगा बताइए, 100। सर जीरो से जीरो कटा, दो से ग्यारह बार और दो से पांच बार। इधर लेकर के आइए तो क्या ये पांच पी बराबर ग्यारह क्यू हुआ? पांच पी बराबर कितना हुआ भाई साहब, ग्यारह क्यू। अब आप जरा बता दीजिए पी ratio क्यू, क्या जी, पी ratio क्यू, पी की वैल्यू ग्यारह होगी। बताया था आपको क्यू के साथ जो गुणा में वो पी की वैल्यू और पी के साथ जो गुणा में हो वो क्यू की वैल्यू, और ये कितना होगा, पांच। ध्यान से देखो क्या पूछा गया है। पूछा ये गया है कि मेरे भाई क्यू जो है, पूछा है ना कि क्यू कितना प्रतिशत होगा किसका, पी प्लस क्यू का। तो क्यू कितना है बताओ, पांच, और किसका, पी प्लस क्यू का। पी प्लस क्यू कितने होंगे, अरे ग्यारह और पांच सोलह, और percentage के लिए क्या करोगे, गुणे में सौ। किससे काट दो, मैं चार से काटूंगा चार बार, चार से कटेगा पच्चीस बार, पच्चीस पच्चीस कितना होता है एक सौ पच्चीस, और डिवाइड किससे करना है, चार से, चार तिहाई बारह, कैंसिल आउट, बचा कितना पाँच, चार एक नम चार, बचा कितना एक। अब आप बताइए इकतीस दशमलव कुछ आ रहा होगा, यानी कि हमें देखते ही पता चल गया, आगे करने की जरूरत भी ना है। क्या हुआ, इकतीस दशमलव दो पाँच परसेंट। लगा लो दशमलव, यहाँ जीरो लगा लो, दो बार में जाएगा आठ, फिर गया दो जीरो, फिर कितनी बार में जाएगा, पांच बार में बीस कट जाएगा। कितना आया, इकतीस दशमलव दो पाँच प्रतिशत। पी क्यू का ratio देखिए, पी के साथ जो मल्टीपल में हो क्यू की वैल्यू और क्यू के साथ जो मल्टीप्लाई में हो पी की वैल्यू होती है। बताओ पी की वैल्यू क्या क्यू के साथ मल्टीपल में ग्यारह है तो ये होगा, क्यू की वैल्यू कितनी होगी, पांच। बोला गया कि क्यू, क्यू मतलब पांच, किसका, पी प्लस क्यू का। क्यू मतलब पांच, पी प्लस क्यू का मतलब सोलह, कितना प्रतिशत होगा, divided by divided by sixteen into hundred, ये काटा पेटी में चाहिए, कितना आएगा, इकतीस दशमलव दो पाँच प्रतिशत।
चलो आगे बढ़ते हैं, साथ साथ करते रहिए, नोट करने का समय देखेंगे तो ज़्यादा समय लगेगा। देखिए क्या बोला गया है, ध्यान से पढ़ो कि एक वस्तु को उसके क्रय मूल्य के ग्यारह बटे आठ गुना पर बेचा गया तो लाभ प्रतिशत बताओ। क्रय मूल्य का ग्यारह बटे आठ पर बेचा जाना, बताओ ये सीपी है, ये क्या है? सीपी, ठीक है भाई साहब। और इसके क्रय मूल्य का, इसी का ना, इसी सीपी का ना कितना है, ग्यारह बटे आठ पर बेचा जाएगा तो क्या वो एसपी नहीं हो जाएगा? जाहिर सी बात है, इसके क्रय मूल्य का ग्यारह बटे आठ करेंगे तो क्या बेचा हुआ मूल्य, और बेचा हुआ मूल्य का मतलब क्या होता है? सेलिंग प्राइस यानी एसपी। आप जरा बताओ, अभी तो बताया था क्या ये 11 सीपी इज इक्वल टू आठ एसपी हुआ? 11 सीपी इज इक्वल टू आठ एसपी। अब आप बताओ सीपी से एसपी का ratio क्या होगा? डायरेक्ट सीपी से एसपी का ratio क्या होगा? क्या सीपी आठ होगा, एसपी क्या होगा? ग्यारह, यानी ये सीपी आठ हुआ, एसपी कितना हुआ? ग्यारह। अब आप बताओ कोई वस्तु आठ में खरीद कर कितना में बेच देंगे, कितना फायदा होगा? तीन का। फायदा कितने का होगा? तीन का। और फायदा होता किस पर है? आठ पर, कॉस्ट प्राइस पर। तीन बटे आठ percentage के लिए क्या करेंगे? सौ से गुणा। आप बताओ चार से कटेगा पच्चीस बार, चार से कटेगा दो बार, पच्चीस तिया कितना हुआ? पचहत्तर, और पचहत्तर बटे दो का मतलब क्या? साढ़े सैंतीस होता है। चलिए ध्यान से देखेंगे डायरेक्ट, हालांकि मैंने आपको समझा दिया है, डायरेक्ट देखिए। ग्यारह बटे आठ गुने का मतलब ये हुआ कि आठ रुपये में खरीदा तो बेचा कितने में? ग्यारह में। डायरेक्ट देख सकते थे। ग्यारह बटे आठ का मतलब क्या हुआ कि आठ में, नीचे वाली वैल्यू का मतलब क्या हुआ? कॉस्ट प्राइस। आठ में खरीदा तो ऊपर वाली वैल्यू क्या होती है? सेलिंग प्राइस। बेचा कितना? ग्यारह में। फायदा कितने का? तीन का। किस पे? आठ पे। ये तीन बटे आठ आप डायरेक्ट निकाल सकते थे, ये बिना लिखे। ये तब होगा जब आप प्रैक्टिस करेंगे, ज़्यादा समझ पाएंगे, तब जाकर के ऐसी चीज़ों को डायरेक्ट देख सकते हैं। अदरवाइज आपको ये बेसिक से करने पड़ेंगे, थोड़ा सा समय लग सकता है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर, टाइम कम बचा है, जल्दी से निपटाएंगे इसे हम। एक लेन देन का लाभ प्रतिशत लागत का कितना है? अड़तालीस प्रतिशत। यदि लागत में बीस परसेंट की वृद्धि होती है लेकिन विक्रय मूल्य वही रहता है तो लाभ प्रतिशत कितने प्रतिशत की क्या होगी? कमी होगी। ध्यान से देखिए नजर आप, ए, इधर चलो देखिए, एक लेन देन में लाभ प्रतिशत कितना है? अड़तालीस, यानी कि सौ रुपये के सामान को एक सौ हमने क्या किया? अड़तालीस। यही बात है ना, सौ रुपये के सामान को हमने क्या किया? एक सौ अड़तालीस से बेच दिया, तभी तो रुपये एक लाभ होगा अड़तालीस का। बोला गया कि लागत में बीस परसेंट की क्या हुई? वृद्धि। लागत में बीस परसेंट का मतलब ये वो पहले सौ रुपये का सामान था, बीस रुपये बढ़कर क्या ये एक सौ बीस हो जाएगा? एक सौ बीस हो जाएगा। और बोला गया है कि लेकिन विक्रय मूल्य वही रहता है, विक्रय मूल्य वही रहता है कि मतलब विक्रय मूल्य कितना रहेगा? एक सौ अड़तालीस ही रहेगा। विक्रय मूल्य कितना रहेगा? एक सौ अड़तालीस। तो लाभ प्रतिशत में कितने की कमी होगी बताओ?
ध्यान से देखो, पहले कितने का लाभ हो रहा था? अड़तालीस का। पहले कितने का लाभ हो रहा था? अब कितने का लाभ होगा? कितने का लाभ होगा मेरे भाई? अट्ठाईस का। बताओ, लाभ पहले अड़तालीस का, अब अट्ठाईस का, कमी हुआ है ना लाभ में? कितने का? कितने का? बीस की कमी हुई है। और लाभ में कितने की? अड़तालीस से ही कमी हुई है। किससे कमी हुई है? अड़तालीस से। percentage के लिए क्या करेंगे? गुणा में सौ। आप जरा बताओ, मैं किससे काट दूं? चार से काट दूं? सर चार से कटेगा ये कितनी बार है बताओ? बारह बार में। और चार से कटेगा ये पांच बार में। फिर चार से कटेगा ये तीन बार में, और चार से कटेगा ये पच्चीस बार में। यस। और पच्चीस को पांच से गुणा किया जाए तो एक सौ पच्चीस, और डिवाइड किससे किया जाए बताइए? One twenty five by three कितना होगा आप ही बता दो। तीन चौके बारह, फिर कितना हुआ? तीन एक नम तीन, इकतालीस दशमलव कुछ परसेंट आएगा। तीन एक नम तीन पॉइंट सिक्स सेवन आएगा। कोई ऑप्शन नहीं है? अरे भाई साहब ये चौदह लिख दिया मैंने, इसको इकतालीस कर लीजिए, उल्टा पॉइंट प्रिंट टाइप हो गया है मेरे से। ठीक है, कितना होगा? इकतालीस दशमलव छः सात प्रतिशत। चलिए आगे बढ़े, आ जाओ इस क्वेश्चन पे। बताओ क्या बोला है कि एक दो सौ तैंतालीस मीटर लंबी ट्रेन साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती हुई एक सुरंग को कितने देर में पार कर लेती है? बयालीस सेकंड में पार कर लेती है। तो पूछा गया है कि सुरंग की लंबाई बताओ। जाहिर सी बात है, ध्यान से सुनिएगा, जब कोई ट्रेन एक सुरंग को क्रॉस करेगी तो खुद अपनी दूरी और साथ-साथ सुरंग की भी दूरी को क्रॉस करना पड़ेगा। ट्रेन सुरंग को क्रॉस किया हुआ तभी माना जाए, शुरुआत होगी ट्रेन की इंजन को एंट्री पॉइंट से और एग्जिट में क्या होगा, जब ट्रेन का आखिरी डिब्बा क्या हो निकल जाए, तभी आप क्या मानेंगे, पूरा का पूरा सुरंग क्रॉस किया हुआ। बताओ साठ kilometre distance is equal to जानते हैं स्पीड इंटू टाइम होता है। क्या होता है? Speed into time. Speed क्या था? सिक्सटी किलोमीटर पर आवर, लेकिन टाइम में सेकंड में, तो इसको क्या करेंगे आप? मीटर पर सेकंड में, और मीटर पर सेकंड में बनाने के लिए पाँच बटे अठारह। टाइम कितना है? बयालीस सेकेंड। ये क्या निकल करके आएगा? डिस्टेंस। बताओ किससे काट दूं मैं? छह से काट दूं? छह से कटेगा दस बार, छह से कटेगा तीन बार, तीन से कटेगा बताइए चौदह बार। गुणा करेंगे जरा, चौदह पचे सत्तर, और सत्तर में दस से गुणा कर दिया जाए तो सात सौ। ये सात सौ मीटर टोटल डिस्टेंस ट्रेवल की है, जिसमें से इसकी खुद की लंबाई कितनी है? टू फोर्टी थ्री। इसमें से अगर मैं टू फोर्टी थ्री माइनस कर दूं तो बचा हुआ क्या होगा? सुरंग की लंबाई। टू फोर्टी थ्री अगर माइनस किया जाए तो कितना होगा ये? सेवन, यहाँ कितना होगा? फाइव, यहाँ कितना होगा? फोर। फोर फिफ्टी सेवन मीटर है कहीं ऑप्शन में? First option.
क्वेश्चन ज़्यादा है, आज थोड़ा फास्ट करेंगे, लिखने का समय नहीं है हमारे पास, ठीक है, क्योंकि अभी बैच स्टार्ट हो जाएगा तुरंत थोड़ी देर में। चलिए पढ़िए ज़रा, देख लो अभी पता चल जाएगा।
प्रीवियस पेपर करा रहा है।
हाँ जी, प्रीवियस ईयर का सेट है ये, 22 नवंबर को पूछा गया था सेम क्वेश्चन। एक भी क्वेश्चन मेरे अपने हिसाब से कुछ नहीं लिखा गया, सेम टू सेम मैंने पेपर से लेकर के यहाँ कॉपी पेस्ट कर दिया है। हाँ, जो कॉपी पेस्ट नहीं रहते उसको टाइप कर दिया है, बाकी सेम वही है, कोई एक लैंग्वेज तक इधर उधर नहीं होगा आपके सामने। और आप पेपर के एग्जाम को खुद एनालाइज कर सकते हैं, आपको कितना आता है। देखिए ध्यान से क्या बोला गया कि एक धनराशि को दो वर्ष के लिए 20% चक्रवृद्धि ब्याज पर रखा जाता है, ठीक है। यह नौ सौ चौंसठ रुपये अधिक ब्याज देगा, तब, तब अधिक ब्याज देगा जब ये कैसे रखा जाए, अर्धवार्षिक रूप से रखा जाए, यानी छः छः महीने की क्या बना दी जाए, साइकिल बना दी जाए। और इसके बाद से पूछा गया है कि योग, योग का मतलब ये होता है फाइंड द सम, यानी प्रिंसिपल ज्ञात करना है। इसे गूगल ट्रांसलेट भाई सब सम को योग बता रहे हैं।
सम तो अमाउंट होता है।
हाँ, सम निकालना, अमाउंट का मतलब हुआ प्रिंसिपल निकालना।
प्रिंसिपल में ऐड किया होता है।
नहीं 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 नहीं, फाइंड द सम का मतलब होता है कि वो धनराशि ज्ञात करे। A sum of money put, a sum of money का मतलब क्या हुआ, जो मनी हमें, हाँ वही मनी निकालना है, यानी प्रिंसिपल निकालना है, ठीक है।
ब्याज भी है।
ध्यान से देखिए ना, 20% के रेट से दो साल का कुछ ना कुछ चक्रवृद्धि ब्याज होगा। पहली बात, अगर दिया गया कब, वार्षिक, तो कुछ ब्याज मिलेगा, और दे दिया जाए जब अर्धवार्षिक यानी हाफ ईयरली, तो कुछ अलग ब्याज मिलेगा, और इन दोनों का डिफरेंस क्या है, नौ सौ चौंसठ। पूछा गया है वो धन यार। बताओ जब 20% के रेट से, 20% के रेट से डायरेक्ट अगर मैं दो साल की बात करूं तो याद हो आपको मैंने इफेक्टिव रेट निकालना सिखाया था, two x plus x square upon hundred, बताया था ना, two x plus x square upon hundred. Two x का मतलब चालीस और एक्स स्क्वायर मतलब बीस का स्क्वायर चार सौ, चार सौ को सौ से भाग करेंगे चार, यानी क्या ये चौवालीस परसेंट डायरेक्ट निकल कर आया। नहीं समझ में आया कैसे कर दिया मैंने, लिख ही देता हूं यार, क्या पता ना समझ में आए। यही था ना sir, two x plus x square upon hundred, इसको दो गुणे में बीस प्लस क्या किया जाए, बीस का स्क्वायर बटे सौ, क्या होगा ये चौवालीस परसेंट कर लेना अब। लेकिन ध्यान दो, जैसे ही हुआ क्या ये अर्धवार्षिक, अर्धवार्षिक होने का मतलब बीस परसेंट एक साल का है, तो क्या आधा साल का दस परसेंट होगा? आधा साल का कितना परसेंट, दस परसेंट। लेकिन आधा आधा साल का अगर पूरा एक साल दिया जाए तो क्या दो साइकिल बनेंगे दस दस परसेंट के? आप जरा बताओ सर, दस परसेंट का अगर मैं दो साइकिल बना दूं, कितना, दो साइकिल मतलब दो साल, तो क्या ये इक्कीस परसेंट होगा? कितना परसेंट होगा, इक्कीस परसेंट। सर ये एक साल में ही इक्कीस परसेंट हो रहा है, तो अगले एक साल में भी इक्कीस परसेंट होगा।
अब आपको इन दोनों का क्या बताना होगा? इफेक्टिव रेट। इफेक्टिव रेट कैसे निकालेंगे सर? 21 गुणे दो, यही होगा ना, टू एक्स प्लस इक्कीस का स्क्वायर बटे सौ। आप बताइए ये इक्कीस दूना कितना हुआ? बयालीस प्लस इक्कीस का स्क्वायर फोर फोर वन, और फोर फोर वन को, फोर फोर वन को मैं अगर सौ से डिवाइड कर दूं तो ये डेसिमल यहां लेकर आएगा। आप जरा बताइए बयालीस में ये जोड़ दिया जाए तो होगा कितना? Forty six point four one percent. आप बताओ ये जब ईयरली था तो कितना रेट मिल रहा था? 44, और जब हाफ ईयरली हुआ तो रेट कितना मिला? 46.41%। कितना परसेंट ज्यादा मिला है?
Two point four
कितना मिला है ज्यादा? 2 पॉइंट दिखाई देगा ना इतना, नहीं भी दिखाई दे तो समझ लेना बस। अब बताइए ये 2.41% ज्यादा मिला है, लेकिन क्वेश्चन में इसकी वैल्यू है कितनी?
nine six
964, यही है ना। तो आप जरा बताओ, प्रिंसिपल तो हमेशा 100 ही परसेंट रहता है, इसकी वैल्यू दे करके 100% की वैल्यू पूछा गया है, क्या बता पाओगे? आप कहोगे सर 964 डिवाइडेड बाई 241 इंटू में 100, ये डेसिमल हटा दूं तो दो जीरो और चिपका देंगे।
yes
क्या ये चार बार में कटता हुआ दिखाई दे रहा है? दस हजार गुणे चार कितना होता है? चालीस हजार। एक काम करना, जो बेसिक चिल्ला रहे थे ना, बेसिक से कर लेना, पता चल जाएगा इसकी वैल्यू क्या होती है। समझ में आया मैं क्यों बताने की कोशिश कर रहा था? एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि क्या पढ़ाया जा रहा है।
क्योंकि सर बेसिक से ना हो नहीं पाएगा कई बार इतना टाइम
आप, आप करके देख लेना, ये जब चार पावर चार करोगे ना, दिमाग के दही हो जाएगा, तब समझ में आएगा कि हुआ क्या था। आप चाहे तो इसे नोट मत करें, <laughs> फोटो क्लिक कर ले, टाइम कम है, अभी और भी सारे क्वेश्चंस होंगे। अभी देख लो सात क्वेश्चन आगे पड़ा हुआ है, जल्दी करो, या फिर यूट्यूब पर तो मिल ही जाएगा, वो तो मुझे पता है आप देखते नहीं है, वो अलग बात है। <laughs> चलिए देखिए क्या बोला गया है कि पांच अंकों की वह छोटी से छोटी संख्या, find the five digit smallest number, जिसको किससे डिवाइड करना हो, 18, 21 और 24 से कंप्लीटली डिवाइड हो जाए। कंडीशन क्या है कि वह पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या होनी चाहिए। देखिए एक इसका बेसिक तरीका क्या होगा कि इनका हम निकालेंगे एलसीएम, और एलसीएम निकाल करके मल्टीप्लाई करके पांच अंक की छोटी संख्या तक पहुंचाएंगे या फिर डिवाइड करके चेक करेंगे। लेकिन दूसरा तरीका याद रखो, ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए ऑप्शन का सहारा लिया जाता है। किसका सहारा लेंगे?
सर ना आप हर क्वेश्चन में ना ऑप्शन मेथड भी बताया।
इसके क्वेश्चंस के करने का हम क्या लेते हैं, ऑप्शन का सहारा लेते हैं। ऑप्शन का सहारा लेने का मतलब ये हुआ सर 18 से वही संख्याएं कट सकती हैं जो दो गुणे नौ से भी कट जाए। नौ से डिविजिबिलिटी याद करो, मैंने तीन क्लास में पूरा डिविजिबिलिटी बेसिक से पढ़ा रखा है। नौ से तभी कट सकती है जब उनका डिजिट सम नौ से कट जाए। आप जरा बताओ छः और एक सात, क्या ये नौ से कटेगा? नहीं कटेगा, तो ये ऑप्शन में है, ये होगा ही नहीं। बताइए तीन और एक चार और दो, ये भी नहीं कट रहा, क्या हो गया?
लैग हो गया हाफ कर दिया आपका।
ओहो रुक जाइए, ई नोट पर जाएंगे ना तो पूरा का पूरा इधर उधर हो जाएगा।
सर ई नोट्स पे जाओ।
खुल जा चाचा, हाँ ठीक है, हाथ से टच हो गया था। ध्यान से देखिए, अब आप जरा बताओ क्या नाइन की डिविजिबिलिटी लगाइए, आठ और दो दस, दस और छः सोलह, सोलह और एक सत्रह, क्या ये नौ से कट रहा है? एक ही ऑप्शन है, ध्यान से देख लो। हमने क्या किया, ऑप्शन के सहारे पाँच से सात सेकंड में क्वेश्चन कर दिया। अदरवाइज करने का तरीका था इसका एलसीएम निकालते। क्या कर रही हैं आप इस, तो आप अपने आईफोन से ठोक रही थी उसको। ध्यान से देखिए, इसका एलसीएम निकालते और करते क्या, पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या यही होती है ना, और इसको डिवाइड करते इनके एलसीएम से, और वो जो आता ना उसमें उसका डिनोमिनेटर जोड़, रिमाइंडर जोड़ना पड़ता, तब क्या होता, आंसर निकल करके आता। इतना बड़ा अच्छा से क्या है, आप ऑप्शन के सहारे निपटा दो। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या पूछा है, ए का दस परसेंट बी हो तो बी का बीस परसेंट किसके बराबर होगा, निकाल सकते हैं सर। ए का दस परसेंट कितना है, बी, यानी कि सर ये ए है और ये क्या है, बी, ये है ए और ये क्या है, बी। अब आप बताओ ए का दस परसेंट बी है, अगर मानकर चलो ए कितना है सौ, तो इसका दस परसेंट कितना होगा, दस, ये बी होगा या नहीं? पूछा है कि बी का बीस परसेंट, बी का बीस परसेंट, इस दस का बीस परसेंट कितना होगा ये बताओ। दस का बीस परसेंट दो होगा, दस का बीस परसेंट दो होगा, दस का सॉरी बी का बीस परसेंट कितना आया, दो, और बोल रहा है समान है, समान है का मतलब अब ऑप्शन देखेंगे कि सर दो किसके बराबर आएगा, क्या ए के तीन परसेंट के बराबर दो होगा? ए का तीन परसेंट यानी सर सौ का तीन परसेंट तो तीन, सौ का चार परसेंट तो चार, सौ का पाँच परसेंट तो पाँच, क्या एक ही ऑप्शन है जो सौ का दो परसेंट क्या देगा, दो देगा, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, एक। ओहो देखो ये कॉपी पेस्ट करने का नतीजा, सोचा टाइप नहीं करते हैं, कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देते हैं। अच्छा आपको समझ आ रहा है ये लिखा क्या है? हम्म, चलो आज सॉल्व करते हैं इसे। ये डिवीजन का साइन है भाई, याद रखना, ये मल्टीप्लाई है, ये थ्री बाई सेवन है, ये ऑफ है। आप जरा बताओ ऊपर वाला पार्ट अगर सॉल्व किया जाए तो सबसे पहले डिवाइड करेंगे या मल्टीप्लाई? डिवाइड करेंगे तो आप जानते हैं three by seven divided by three by seven, ये डिवाइड होकर वन देगा, और one into one three by seven क्या ऊपर थ्री बाई सेवन ही रहा। नीचे आप जरा मुझे बता दो पहले डिवाइड करेंगे या पहले ऑफ?
पहले ऑफ का काम किया जाए। ऑफ का मतलब क्या होता है? गुणा। आप बताओ three by seven into three by seven क्या ये नाइन बाई सेवन हुआ? कितना हुआ? नाइन बाई सेवन। यहाँ थ्री बाई सेवन में डिवाइड करना है किससे? Nine by sorry forty nine, nine by forty nine से। आप जानते हैं ये क्या हो जाता है, पलट करके गुणा होगा। आप जरा बताइए ये थ्री बाई सेवन और मैं क्या करूँ, गुणा कर दूँ फोर्टी नाइन बाई सेवन से, तो फोर्टी नाइन बाई नाइन से, तो सेवन से कट जाएगा सेवन टाइम्स, थ्री से कट जाएगा थ्री, ये बचा क्या? सेवन अपॉन थ्री। मतलब सर ये divided by seven upon three. आप जरा बता दो ये होगा क्या?
Nine upon forty.
अरे यही होगा ना, ये नाइन अपॉन फोर्टी नाइन, अभी माइनस का और था क्या, नाइन अपॉन फोर्टी नाइन। आप जरा बताओ क्या होगा? खत्म। चलो आ जाओ आगे देखते हैं, जल्दी जल्दी कर लो भाई, अभी एक क्वेश्चन और होगा मेरे ख्याल से, ये खत्म। अभी दो क्वेश्चन और है, दो तीन और। देखो मैं डायरेक्ट बताता हूँ, दो वर्ष के लिए आठ परसेंट प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए और पाँच हजार पर साधारण ब्याज के बीच कितना अंतर होगा। पूछा क्या गया है, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच का अंतर। अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था डिफरेंस कैसे निकालते हैं, एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड कैसे निकालते हैं। आप बताओ आठ परसेंट के रेट से दो साल का क्या सोलह परसेंट ब्याज होगा? साधारण ब्याज आठ परसेंट के रेट से दो साल का साधारण ब्याज कितना होगा? सोलह परसेंट। और आठ परसेंट के रेट से दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज क्या सोलह दशमलव छह चार प्रतिशत हुआ? याद करो मैंने बताया था इसका दो गुणा करके लिखते हैं और इसका स्क्वायर करके लिखते हैं। क्या बताओ दोनों का अंतर जीरो पॉइंट सिक्स फोर परसेंट है। कितने का अंतर है? जीरो पॉइंट सिक्स फोर परसेंट। आप डायरेक्ट पाँच हजार का क्या निकालोगे? जीरो पॉइंट सिक्स फोर परसेंट। ये डबल जीरो से डबल जीरो, अगर मैं इस जीरो को काटूं तो ये डेसिमल कहाँ आएगा? यहाँ। चौंसठ को पाँच से गुणा करेंगे, बताओ कितना होगा सर? सिक्स पॉइंट फोर इंटू में फाइव, पाँच चौके बीस, पाँच छक्के तीस और दो बत्तीस। कितना रुपया आएगा जी? बत्तीस रुपये। मात्र इतने देर का क्वेश्चन था। मुझे छोड़ रहा हूँ, दो मिनट रुक जाओ। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। इसे कर लोगे? मैं इस क्वेश्चन को ही छोड़ दूं। याद रखिएगा हमेशा पैसे को बांटने के लिए उनके इफिशियंसी के रेशियो में बांटा जाता है। किसमें बांटेंगे? एफिशिएंसी। आप ए बी और सी देखो, ए पाँच दिन में, बी छः दिन में और सी कितने दिन में? आठ। ए कितने दिन में? पाँच, बी छः दिनों में, सी आठ दिनों में। एलसीएम कितना होगा? बट एलसीएम कितना होगा बताओ?
निकाल ही लीजिए एलसीएम। 120 एलसीएम कितना होगा? 120। आप बताओ ये गुणा डिवाइड करेंगे तो कितना होगा? 24। ये कितना होगा? 20। और ये कितना होगा? 15। आप 24, 20 और 15 को बांट देंगे इसी रेशियो में, किसको? 2950 को।
क्या कराया था ट्वेंटी फोर ट्वेंटी।
अरे 120 काम अगर ये 5 दिन में करता है तो एक 24 दिन में कर रहा होगा। इसको डिवाइड किया 20, इसको डिवाइड किया 8, बीस, 24, 20 और 15 के रेशियो में बांटेंगे किसे? 2950 को। पूछा गया था बी की धनराशि, एक रेशियो निकाल करके किससे गुणा करेंगे? 20 से। आ जाएगा आंसर। ये लास्ट वाला क्वेश्चन देख लो, ये 19 नंबर लास्ट क्वेश्चन देख लो। देखिए मैं इसको बता देता हूं, फिर शुरू बंद करेंगे लेक्चर्स। देखिए एक व्यापारी दो वस्तु को मिलाकर कितने में खरीदा? 600 रुपये। पता ही नहीं है कि पहली वस्तु ए कितने का है और वस्तु बी कितने का है, लेकिन जब ध्यान से देखा उसने तो ए को बेचा 20% के लाभ पर और बी को बेचा 10% की हानि पर, और पूरे सौदे में जब देखा गया तो 8% का लाभ हो रहा था। पूछा गया ए की लागत मूल्य बताइए। बताइए 20% का लाभ यहाँ हो रहा है, 10% का हानि का मतलब क्या माइनस में होगा, और ओवरऑल क्या 8% का प्रॉफिट है। इस पे लगाते हैं एलिगेशन, बड़े में से छोटे वैल्यू को माइनस किया जाता है। बताओ 20 में से 8 घटाएंगे तो कितना होगा? 12। अब मुझे ये बताओ 8 बड़ा है या 10? ये माइनस में है, माइनस में है, क्या बड़ा होगा? 8। 8 में से माइनस का 10 माइनस करेंगे तो ये कितना होगा? 18। याद रखिएगा 8 में से घटाना है, माइनस का 10, जाहिर सी बात है ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस। आप जरा रेशियो बना लो, क्या 6 से कटेगा 3 बार और 6 से कटेगा 2 बार, रेशियो क्या हुआ? 3 रेशियो 2, यानी 3 और 2 5। 5 यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में कितना था? 600। 5 यूनिट की वैल्यू 600, तो 1 यूनिट की वैल्यू बताओ, 5 से भाग करेंगे 120 होगा। 60 कहाँ से कह रही हैं आप? अरे 5 की वैल्यू 600 है तो 1 की वैल्यू 120 होगा ना, 5 से डिवाइड करेंगे। पूछा गया था, ध्यान से सुनिए, एक की लागत मूल्य, एक की लागत मूल्य क्या 20% वाला था, और 20% का मतलब 3 वैल्यू, और 3 यूनिट की वैल्यू बता दो कितना होगा? 360। इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है भाई, क्वेश्चन अगर एग्जाम में सॉल्व करने बैठते हैं तो आपका अप्रोच कुछ ये होना चाहिए, किसी क्वेश्चन को हम ऑप्शन से देख लें और किसी क्वेश्चन को बेसिक से सॉल्व कर ले, और किसी क्वेश्चन में ऐसा ट्रिक लगाएं जो कैलकुलेशन करने की जरूरत ही ना पड़े। सारे क्वेश्चंस बैठ कर बेसिक से करेंगे तो याद रखिएगा आपके लिए स्पेशल 2 घंटा मिलने वाला नहीं है। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप इस वीडियो को क्या करें, देखें, बस शेयर करना आपके ऊपर है।